Hello guys, welcome to my YouTube channel. और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है कि आप Photoshop के अंदर अपनी किसी भी इमेज को साफ़ कैसे कर सकते हैं, उसे क्लियर कैसे कर सकते हैं, उसे बेहतरीन कैसे बना सकते हैं। अगर आप खुद से Photoshop के अंदर अपनी इमेज पर काम करना चाहते हैं, अपनी फ़ोटो को साफ़ करना चाहते हैं, उसे एक अच्छी लुक देना चाहते हैं, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप Photoshop के अंदर खुद से अपनी इमेज को एक नया लुक कैसे देंगे, उसे सुंदर कैसे बनाएंगे, उसे क्लियर और साफ़ कैसे कर सकते हैं। आपकी इमेज कितनी भी ख़राब क्यों ना हो, आज जो चीज़ मैं आपको बताऊंगा आप उसकी मदद से अपनी इमेज को बिल्कुल साफ़ और क्लियर कर पाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। वैसे मैं Photoshop 2019 यूज़ करता हूँ या सी एस सिक्स यूज़ करता हूँ, पर यहाँ मैं इस वीडियो में आपको Photoshop 7.0 में काम करके दिखाऊंगा। वो इसलिए कि जो पर्सन अभी Photoshop सीख रहे हैं या जिनको Photoshop नहीं आता, वह इस वीडियो को देखकर आसानी से सीख सकें। मैं उन सभी से यही कहना चाहूँगा, जो भी अभी Photoshop सीख रहे हैं या जो सीखना चाहते हैं, तो वह Photoshop 7.0 से ही स्टार्ट करें, उनके लिए बहुत ज़्यादा आसान होगा। अगर आपके पास Photoshop 7.0 है तो यह बहुत अच्छी बात है। अगर आपके पास Photoshop 7.0 नहीं है तो लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से Photoshop 7.0 डाउनलोड कर सकते हैं और उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल कैसे करना है उसके लिए भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप चाहें तो आई बटन पर क्लिक करके भी उस वीडियो को देख सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको बताया हुआ है कि आप कैसे Photoshop को जो है डाउनलोड करेंगे और उसे इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, बिल्कुल फ्री में आप वीडियो देखकर उसे इंस्टॉल कर लेंगे। और मैं यही कहूँगा कि 7.0 से ही स्टार्ट करिएगा, बहुत ही अच्छा होगा, सीखेगा, बड़े ही काम की चीज़ है। मैं तो यही कहूँगा जो ग्राफिक डिज़ाइनर हैं उनके लिए तो है ही, अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनर नहीं भी हैं तो भी मैं यही कहूँगा कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत Photoshop में सीखिए, ये काम आता ही आता है। जो डेली ऑफिस में वर्क करते हैं, चाहे वो एम एस एक्सेल में चलाते हों या वर्ड में यूज़ करते हैं, चाहे ऑफिस में वर्क कोई नॉर्मल वर्क करते हैं, आप रिसेप्शन पे वर्क करते हैं, तो मैं ये कहूँगा Photoshop सीखिए, बहुत ही अच्छी चीज़ है। थोड़ा बहुत आपको भी आना चाहिए ताकि आप छोटी छोटी चीज़ों के लिए किसी की आपकी हेल्प ना लेनी पड़े या आपको किसी भी शॉप पर ना जाना पड़े, ताकि आप खुद से अपना काम कर सकें। और 7.0 बिल्कुल फ्री है। सबसे पहले देखिए आपको अपना Photoshop 7. ओपन कर लेना है। देखिए यहाँ पर आप एक तो है टाइप पे आप यहाँ देख रहे हैं, आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर डालूंगा Photoshop, तो देखिए यहाँ पर मेरे दो Photoshop आ रहे हैं। मैंने आपको जैसा कि बताया था मैं सी एस सिक्स भी यूज़ करता हूँ और 7.0 मैंने जो है आपके लिए जो है भी इंस्टॉल किया है ताकि मैं आपको अच्छे से सिखा सकूँ, समझा सकूँ। तो आप चाहें तो यहाँ पर अपना क्लिक करके भी उसे ओपन कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं। दूसरा, आप यहाँ पर एक विंडो देख रहे हैं ये, ठीक है। अगर आप अपने कीबोर्ड से विंडो का जो बटन है उसे प्रेस करेंगे तो भी ऐसे आ जाएगा। अगर आप माउस से इस पर क्लिक करेंगे तो भी ये ओपन हो जाएगा। तो देखिए हमारा Photoshop 7.0 है, आप यहाँ से भी इसे इस पर डबल क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप अपने कीबोर्ड से विंडो प्लस आर प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप Photoshop डालकर एंटर कर देंगे तो आपका Photoshop इस तरह से ओपन हो जाएगा। मैंने अपना Photoshop 7.0 ओपन कर लिया है। इस तरह से आप Photoshop ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि आप अपनी इमेज को Photoshop के अंदर ओपन कैसे करेंगे। देखिए Photoshop 7.0 आप इंटरफेस देख रहे हैं इसका, आ, ये हमारा टूल बॉक्स है। तो अभी हम अपनी इमेज को यहाँ पर ओपन करते हैं, जिस इमेज पर हम काम करेंगे, जिस इमेज को हम साफ़ करेंगे। तो ओपन करने के लिए आप अपनी फ़ाइल में जाएंगे, या फर्स्ट वाला देख रहे हैं हमारा मेन्यू बार होता है, आप फाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए सेकंड जो ऑप्शन है ओपन का, अगर आप चाहें तो शॉर्टकट कमांड इसकी यूज़ कर सकते हैं कंट्रोल प्लस ओ। आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ओ प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ से आप ओपन का ऑप्शन आ जाएगा आपका। आप यहाँ से अपनी इमेज को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओपन करेंगे तो आपकी इमेज ओपन हो जाएगी। मैं जो तरीका यूज़ करता हूँ, मैं फाइल में नहीं जाता, ना ही मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ओ प्रेस करता हूँ। मैं यहाँ पर कहीं भी अपने माउस से डबल क्लिक कर देता हूँ तो मेरा ओपन बॉक्स आ जाता है और मैं अपनी इमेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ, मेरी इमेज ओपन हो जाती है। आसान सा तरीका है, थोड़ा फास्ट काम करने का, मैं इसी तरीके से यूज़ करता हूँ। मेरी जो इमेज है वो डेस्कटॉप पर रखी हुई है, आपकी इमेज जिस लोकेशन पर रखी हुई है आप वहाँ जाइए, सिलेक्ट कीजिए और ओपन कर लीजिए। तो मैं डेस्कटॉप पर जाऊँगा और अपनी इमेज, मेरी ये इमेज है, मैं इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। मेरी इमेज ओपन हो गई है। उसके बाद मैं ज़रा इसको बड़ा कर लेता हूँ। देखिए बहुत ही आसान सी टिप्स बताऊंगा आपको, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही काम आएगी आपके, ठीक है। ये हमारा सिलेक्ट टूल है, आप देख रहे हैं। आप जब इस पर कर्सर लिखेंगे तो देखिए मूव टूल, मूव टूल यानी सिलेक्ट करने का, ठीक है। चलो थोड़ा सा इमेज को बड़ा कर लेता हूँ। मैंने इमेज को बड़ा कैसे किया, आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस, हमारी जो प्लस की की होती है, आप कंट्रोल के साथ उसे प्रेस करेंगे तो देखिए हमारी इमेज बड़ी हो जाएगी। आप जिसे जितना बड़ा करना चाहें कर सकते हैं। और कंट्रोल के साथ माइनस की की जो है, जहाँ हमारी नंबरिंग होती है कीबोर्ड पर, उसके साथ में जो प्लस और माइनस का जो की होती है, आप माइनस का करेंगे तो ये देखिए हमारी इमेज जो है छोटी होती चली जाएगी इस तरह से। अभी मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। उसके बाद आप अपनी इमेज को ऊपर नीचे करना चाहें, आप ऐसे करेंगे तो ये देखिए नहीं होगी। आप क्या करेंगे, आप अपने कीबोर्ड जो स्पेस की जो हमारी की होती है प्रेस करेंगे इस तरह से, तो देखिए हमारा ये एक हैंड का आइकन आ जाएगा और आप इस तरह से इमेज को ऊपर नीचे और देखिए इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। जिस जिस एरिया में आप वर्क करना चाहते हैं आप इस तरह से कर सकते हैं। तो हम इस इमेज को देख रहे हैं, आप इमेज की जो कंडीशन है अभी वो कितनी ख़राब है और हम इमेज को क्लियर करेंगे, साफ़ करेंगे। छोटी छोटी चीज़ बताने जाऊंगा, ध्यान से वीडियो को देखिएगा, बहुत ही काम आएगी आपके। तो हम यहाँ से ज़रा ऊपर की जो हमारा जो है ये हेड है, हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। जैसे ही आप स्पेस बार को छोड़ेंगे तो देखिए हेड हमारा यहाँ से चला जाएगा, ठीक है। अब आपको अपने टूल बार में आना है, ये हमारा टूल है। आप यहाँ से अगर आपका टूल ना आ रहा हो तो आप, हो सकता है आपका टैब प्रेस हो रहा हो तो आप एक बार टैब पर अपना प्रेस करेंगे तो आपका टूल आ जाएगा, ठीक है।
अब आपको क्या करना है, यहाँ सर ये देख रहे हैं आप, एक आपको पैच टूल यहाँ पर देख रहे हैं, ये है पैच टूल, एक है हीलिंग ब्रश टूल और उसके नीचे आप देख रहे हैं पैच टूल। अगर आप अपने कीबोर्ड से जे प्रेस करेंगे तो ये जब भी आ जाएगा, ठीक है। आप ये देखें पैच टूल, आप यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, जो हमारी स्किन का जो जो हमारा फेस है, जो भी आपका एरिया है, हो सकता है आपकी इमेज कोई अलग हो, कुछ और हो, आप उसे साफ़ करना चाहते हो, तो मैं तो यहाँ पर एक फेस की इमेज जो है ओपन की हुई है उसको साफ़ करके दिखाऊंगा आपको। देखिए जो हमारी जो स्किन है, स्किन का जो हमारा एरिया ख़राब है, आपको उस एरिया को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के लिए देखिए आप इस तरह से आपने पैच टूल का इस तरह से उस एरिया को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आ, उस जो हमारा जो सिलेक्ट हुआ एरिया है, आप उसको इस तरह से इस तरह से मूव करके और जो एरिया साफ़ है वहाँ पर ले आकर इसको छोड़ देंगे और वो एरिया हमारा साफ़ हो जाएगा। उसके बाद आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस डी प्रेस कर देंगे तो ये देखिए ये भी यहाँ से हट जाएगा। अब हम इस तरह से अपने पैच टूल से ये एरिया को साफ़ करेंगे। देखिए बहुत सी आसान सी टिप्स बता रहा हूँ आपको, आप अपनी किसी भी इमेज को बड़ी आसानी से यहाँ पर साफ़ कर पाएंगे। इस तरह से आप फटाफट कर सकते हैं। ये देखिए अभी आपके सामने होगी ये इमेज, मैं इमेज को कहाँ से कहाँ ले जाएंगे आप देखिएगा। बड़े ही काम का सॉफ्टवेयर है Photoshop. आप देखिए अभी हमने कुछ ज़्यादा इस पर वर्क नहीं किया है और देखिए हमने अभी दो या तीन बार ही पैच टूल चलाया है और देखिए हमारी इमेज की जो कंडीशन है वो कितनी बेहतर होती जा रही है, आप देख रहे हैं। अच्छा, ये गलती से अगर आपका एरिया को डिलीट हो जाए तो आपको कुछ नहीं करना, तो आपको कंट्रोल डी प्रेस कर देना है, ये हट जाएगा। और उसके बाद फिर से आप दोबारा से सिलेक्ट कर लीजिएगा एरिया को और फिर ही दोबारा से ले आके अपनी साफ़ वाली जगह पर छोड़ दीजिएगा, तो देखिए साफ़ होने लगेगा। अच्छा, जो थोड़ा बहुत रहेगा वो उसके ऊपर मैं अभी आपको बाद में बताऊंगा। पहले हम जो थोड़ा जो हमारे जो बड़े बड़े जो निशान हैं उनको हम पहले साफ़ कर लेते हैं। वीडियो के बीच में थोड़ी बहुत आवाज़ें आ रही हैं तो उसके लिए क्षमा चाहूँगा। यहाँ पर थोड़ा सा जो एरिया है वो शोर वाला एरिया है, यहाँ पर बहुत सारी कुछ आवाज़ें वगैरह आती रहती हैं, तो उसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहूँगा। अब हम इसकी नोज़ पर आ गए। नोज़ पर आने के बाद आपको इस तरह से आना है और फिर देखिए ऊपर नीचे करना हो तो आप स्पेस जो है अपने कीबोर्ड से स्पेस दबाएंगे और ये देखिए इस तरह से नीचे करेंगे। अब इसको फिर से ले आके ऊपर छोड़ दीजिएगा। अब फिर कंट्रोल डी। देखिए कितनी बेहतर होती जा रही है, कोई कह नहीं सकता कि हम इस इमेज पर इस तरह से काम कर रहे हैं। ये देखिए हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी बन जाए पर लेकिन बहुत ही काम आएगी आपके, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। अभी हमारा पैच टूल के बाद भी थोड़ा सा काम है, अभी तो मेरा एक ही टूल हुआ है यहाँ पर। इस तरह से देखिए अब इस थोड़ा इस थोड़ा सा इस एरिया को भी ले लेते हैं और इसको यहाँ पर ले जाके छोड़ देते हैं।
अब हम थोड़ा सा इस साइड आ जाते हैं। जो एरिया आपको साफ लगता है आप वहाँ ले जाकर इसे छोड़ दीजिए, वहीं से आपकी इमेज साफ़ होती चली जाएगी। देखिए जो जो एरिया आपको साफ़ लगता है आप इसको वहाँ ले जाके छोड़ते चले जाइए, आपकी इमेज साफ़ होती चली जाएगी। और कंट्रोल डी प्रेस करते चले जाइएगा, ये वहाँ से हटता चला जाएगा। अब इस साइड से आ जाते हैं। इमेज की आप कंडीशन देखते जा रहे हैं, कहाँ से कहाँ तक आती जा रही है, इमेज क्या थी और क्या बनती जा रही है। अच्छा, बड़े ध्यान से आप साफ़ कीजिएगा, ये आपको देखना जो है एरिया कौन सा साफ़ है, ठीक है। और बड़े ही ध्यान से आपको करना है। जिनको Photoshop नहीं आता है तो वो बड़े ध्यान से प्रैक्टिस करिएगा। देखिए बड़े काम की चीज़ है, प्रैक्टिस के बिना कुछ नहीं है। प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा एक एक चीज़ पर। देखिए इस तरह से आपको अपना जो है इस इमेज पर काम करना है। अगर देखिए गलती अभी हमारा जो हो गया, हमारा जो है ये है अभी हेयर की जो है ब्लैक, जो ब्लैक है जो आ गया है यहाँ पर, तो आपको क्या कहना है कंट्रोल डी कर देना है और उसके बाद अंडू करना है। अंडू करने के लिए आप control plus alt plus Z करेंगे तो फिर दोबारा से कर देंगे तो ये देखिए हट जाएगा। यहाँ पर अंडू खाली कंट्रोल प्लस जेड से नहीं होगा तो हम डी करेंगे। कंट्रोल डी किया मैंने, अब हल्के से दोबारा से स्टार्ट किया, अब यहाँ लेके आया, वो थोड़ा सा एरिया मेरे ज़्यादा सिलेक्ट हो गया था। अब ये थोड़ा सा एरिया है, इसको भी साफ़ कर लेते हैं। काफ़ी हद तक हम देखिए साफ़ कर चुके हैं। वैसे अभी हमने सिर्फ एक ही पैच टूल का ही यहाँ पर यूज़ किया है, इस्तेमाल किया है, और उसी से आप देख सकते हैं इमेज हमारी कहाँ से कहाँ आ चुकी है। ये थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा मैंने जो है सिलेक्ट कर लिया, मुझे ऐसा लगता है, देखते हैं। हाँ, ये मैंने थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा सिलेक्ट कर लिया था। अब दोबारा से करते हैं कंट्रोल डी और थोड़ा थोड़ा करके करते हैं। ज़्यादा बड़ा एरिया करेंगे तो हो सकता है हमारी इमेज और भी ज़्यादा पहले से ही ज़्यादा ख़राब हो जाए और हम उसे साफ़ करने लगे, क्लियर करने लगे और पता चले वो तो बिल्कुल ही ख़राब हो गई। ठीक है, देखिए जैसे ही गलत आ गया तो आप इसको यहाँ ले जाइएगा। अब अच्छा, ये चीज़ क्यों हो रही है? अब आप कहेंगे यहाँ का एरिया तो साफ़ है, तो क्या हुआ है यहाँ पर जो पहले एरिया जो हमारा ये जो एरिया था स्किन का जो पहले ख़राब था, तो हमने इसको उसके ऊपर ले जाकर छोड़ दिया, तो इसलिए यहाँ पर और ख़राब हो गया। अंडू कर देते हैं। आपको वहाँ ले जाकर छोड़ना है जहाँ से पहले बिल्कुल जगह जो है साफ़ हो, तो आप यहाँ ले जाकर छोड़ दीजिए। अभी भी गलत आ रहा है, कंट्रोल डी करते हैं, थोड़ा सा एरिया साफ़ करते हैं, यहाँ लाते हैं, हल्का हल्का करके आपको साफ़ करना है इमेज को और यहाँ ला के छोड़ देना है।
देखा फ्रेंड आप ये इमेज हमारी क्या थी, कहाँ से कहाँ आ गई है। और अभी हम इस पर और भी वर्क करेंगे थोड़ा सा। अभी हमने जो है बड़े-बड़े जो हमारे जो निशान थे स्क्रीन पर, हमने उनको यहाँ से रिमूव किया है। अभी हम देखेंगे इस पर और क्या बेटर होगा, इसको बेटर बनाने के लिए हम और क्या कर सकते हैं। हल्का सा सिलेक्ट करेंगे यहाँ से। अब देखिए कंट्रोल प्लस माइनस की प्रेस कर रहा हूँ और इमेज छोटी हो गई है। देख रहे हैं पहले इमेज कहाँ थी और अभी इमेज हमारी कहाँ आ चुकी है। तो जो थोड़ा बहुत रहता है अभी उस पर भी आप थोड़ा सा अभी कर लेते हैं काम। तो देखिए लगभग देखिए हमारी इमेज जो है काफ़ी हद तक जो है हमने जो है इसको साफ़ कर लिया है। थोड़ा थोड़ा जो रहता है उस पर भी हम थोड़ा थोड़ा जो है वर्क कर लेते हैं ताकि हमें बाद में और अच्छी इमेज जो है अपनी साफ़ नज़र आए। देखिए बहुत सारे तरीके हैं, मैं आपको ये, ये बहुत आसान सा तरीका बता रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा चीज़ें फेस ना करनी पड़े, आपको मुश्किल ना लगे। ठीक है, कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं इमेज को साफ़ करने की, बट लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपको एक आसान सा तरीका बताऊँ, कुछ ज़्यादा चीज़ों में ना उलझाऊँ आपको, तो इसलिए मैं आपको कुछ एक दो ही चीज़ें बताऊँगा जिससे आप, जिनकी मदद से आप अच्छे से इमेज को साफ़ कर पाएंगे। ठीक है, तो देखिए हमारी इमेज कहाँ थी इस टाइम और अब कहाँ आ चुकी है, और अभी हम इस पर वर्क करेंगे। अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने जो ये देख रहे हैं टूल बॉक्स देख रहे हैं, इससे आपको ब्रश लेना है। ब्रश लेने के लिए देखिए हमारा ब्रश है, ये ब्रश आप अपने कीबोर्ड से बी प्रेस करेंगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद अगर आप इसको बड़ा करना चाहें तो देखिए हमारा जो कीबोर्ड है, कीबोर्ड के पी के साथ जो हमारा कीबोर्ड होता है, पी कीबोर्ड में जो हमारी की होती है, पी के साथ में जो बटन होते हैं ब्रैकेट वाले, आप उसको देखिए जी राइट वाले से क्लिक करेंगे तो बड़ा होगा और लेफ्ट वाले से प्रेस करेंगे तो ये छोटा होता चला जाएगा। अब आपको क्या करना है, ठीक है, अब इनकी ओपेसिटी, ओपेसिटी के लिए आप ये देख रहे हैं ओपेसिटी है, यहाँ से फ्लो आप हंड्रेड ही रहने दें, यहाँ से आप थोड़ा सा कम कर लें। अगर आप हंड्रेड रखेंगे तो गलत हो जाएगा, मैं दिखाऊंगा। पहले मैं यहाँ से इसको कर लेता हूँ ट्वेंटी सेवन। अब आपको इसका स्किन का जो स्किन हमारी साफ़ है उसका यहाँ से कलर पिक कर लेना है। पिक करने के लिए आप अपने कीबोर्ड से अल्ट प्रेस करेंगे और इस तरह से ये हमारा कलर यहाँ पर आ गया, देखिए आ गया। अब आप अपने वही ब्रैकेट वाले जो हमारा बटन की है उसे प्रेस करेंगे और इस तरह से बड़ा करेंगे। तो देखिएगा आप ये हमारी जो इमेज है अभी इस तरह से आप इस पर इमेज पर वर्क करें, ज़्यादा बड़ा ना करें, इसको छोटा ही रखें, नहीं तो आसपास का एरिया भी बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगेगा। आप इस तरह से इसको साफ़ करें। देखिए आ गया ना, ये थोड़ा सा बड़ा, तो इसको अंडू कर लेता हूँ, थोड़ी सी और इसको कम कर लेता हूँ।
आप जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा अब देखिए लाइट हल्का हल्का आपको रखना है। इसी तरह से आपको यहाँ पर नोज़ पर लेके आना है। फिर यहाँ से आपको अल्ट प्रेस करेंगे आप, कलर पिक करेंगे और इस तरह से आपको लेके आना है। ओपेसिटी ज़्यादा ना रखें, कम ही रखें, ठीक है। ओपेसिटी ज़्यादा करेंगे आप तो हो सकता है एकदम से वो अलग से ही नज़र आएगा, अलग अलग सा अजीब सा हो जाएगा वो काफ़ी। इस तरह से, इस तरह से फिर आई आइज़ के नीचे से क्लिक कर लेते हैं और इस तरह से आपको जो साफ एरिया है वो आपको देखना है अपनी स्किन के हिसाब से, ठीक है। आ, ये देखिए आप बिल्कुल सेम इसी तरह से अपनी इमेज को एक प्रैक्टिस करके देखिएगा जैसे मैंने की है। ये देखिए इस तरह से आपको लेके जाना है, उस एरिए को साफ़ कर लेना है। देखिए अभी हमारी जो इमेज है, देखिए आप कहाँ थी हमारी इमेज और कहाँ से कहाँ आ चुकी है। ये बिल्कुल बिल्कुल हम इसे क्लियर कर देंगे। आ, ये देखिए आप इस तरह से अपनी इमेज पर वर्क करें। अब देखिए जो ये यहाँ पर है तो थोड़ा सा यहाँ पर डार्कनेस है जो है कि ब्लैक है, क्योंकि हमारी जो है शेडो आ रही है इस साइड की, तो आपको यहाँ पर इस तरह से और थोड़ा सा जो है इसको कम कर लेना है, फोर्टीन कर लेते हैं और हल्के हल्के हाथ से आपको इस तरह से लेना है और ज़रा हमें थोड़ा सा कम करना पड़ेगा, नाइन कर लेते हैं। अब यहाँ से आपको लेना है, आप हल्का सा यहाँ से बड़ा करते हैं और यहाँ से हल्का सा रखना है आपको, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और, आप ब्रश का ज़रूर थोड़ा ध्यान रखिएगा, आप यहाँ से इसको नॉर्मली रहने दें। देखिए मोड है तो यहाँ से आप इसमें से सिर्फ इसको नॉर्मल ही रखें और इस तरह से ये देखिए इस तरह से आपको अपनी इमेज जो है साफ़ करनी है। दोबारा से यहाँ पर आप अल्ट प्रेस करेंगे, कलर पिक करेंगे, जहाँ से आपका कलर साफ़ है उसको साफ़ पिक करेंगे और इस तरह से इस इमेज को यहाँ से आप ऐसे देखिए आपके सामने ये इमेज थी। अब मैंने यहाँ पर सिर्फ दूसरा ही टूल यूज़ किया है, सिर्फ ओनली दूसरा टूल। उसके बाद आपको अभी मैंने कोई भी जो है यहाँ पर कोई ज़्यादा चीज़ यहाँ पर यूज़ नहीं की है। आप यहाँ से क्लिक करेंगे, कोई भी मैंने यहाँ पर कुछ अलग से कोई कमांड यूज़ नहीं किया है, कोई भी अभी तक इसमें कोई भी मैंने कलर वगैरह यूज़ नहीं किया है। देखिए आपके सामने है इमेज, अंडू कर लेता हूँ, गलत हो गया थोड़ा सा। ये देखिए इमेज की आप कंडीशन देख रहे हैं, हमारी इमेज जो थी थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं इसको हल्का सा। ओपेसिटी पर आपको ज़रा ध्यान रखना है जब भी आप ब्रश टूल का जो है यूज़ करेंगे, ख़ास तौर पर जब इमेज साफ़ करने के लिए आपको इस पर यूज़ करेंगे तो आपको ओपेसिटी का थोड़ा सा ध्यान रखना है और उसके साइज़ का जो ब्रश का आपका साइज़ है उस पर भी ध्यान रखना है। थोड़ा सा नेक पे भी आ जाते हैं तो आप यहाँ से क्लिक कर लेते हैं, देखिए तो इस तरह से देखिए आपके सामने जो हमारी इमेज है, आप देख रहे हैं हमारी इमेज कहाँ थी, ओनली मैंने टू, ओनली मैंने अभी दूसरा जो है टूल यूज़ किया है, आप इमेज देख रहे हैं, ठीक है। अब मुझे लगता है काफ़ी हद तक हम इमेज पर काम कर चुके हैं। तो अभी हम आएंगे अपने तीसरे टूल पर। एक हम तीसरे टूल पर आएंगे। तीसरे टूल के लिए आपको अभी मैं बताऊंगा क्या करना होगा। थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं और लास्ट, ठीक है। अब आपको तीसरे टूल के लिए फिर से टूल बॉक्स में आना है और आपको यहाँ से ले लेना है ये देखिए क्लोन स्टैम्प। आपको कीबोर्ड से एस प्रेस करेंगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगी, तो क्लोन स्टैम्प यहाँ पर ले लेंगे आप। ये देखिए अब वैसे ही पी के साथ में जो हमारी की होती है ब्रैकेट वाली, ये देखिए राइट वाली प्रेस करेंगे तो बड़ा हो जाएगा, लेफ्ट वाली प्रेस करेंगे तो छोटा हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, जहाँ पर थोड़े बहुत जो है अभी हमारे जो निशान रहते हैं, आप उसको जैसे ये देखिए यहाँ पर आपको निशान दिख रहा होगा, इतने एरिया में आपको निशान दिख रहे हैं, तो आपको यहाँ पर साफ वाली जगह पे इस तरह से अल्ट प्रेस करना है, इसको क्लिक करना है और यहाँ पे लाके छोड़ देना है। देखिए आया, देखा होगा आपने। ऑपेसिटी थोड़ी सी कम कर लेते हैं, यहाँ पर क्लिक करना है और इस तरह से छोड़ देना है। टूल तीसरा यूज़ कर रहा हूँ, ज़्यादा टूल अभी यूज़ नहीं किया है। बस देखिएगा आपको बार बार यहाँ पर अल्ट प्रेस करना पड़ेगा, जो जगह साफ है वहाँ पर करें और उस पर जहाँ पर आपका निशान है वहाँ लाकर उसको छोड़ दें। देखिए इमेज आपके सामने है, कहाँ से कहाँ जा रही है हमारी इमेज। देखिए इस तरह से यहाँ हमारी शेडो सी, तो यहाँ पर हमारा ब्रश टूल काम नहीं कर पा रहा था, तो हमारी यहाँ पर स्टैम्प काम करेगी। देखिए इस जगह पर भी आप चाहें तो छोड़ सकते हैं इस तरह से। ओनली अभी हमने तीन टूल यूज़ किए हैं, सिर्फ तीन टूल, और कोई भी बड़ी कमांड मैंने यहाँ पर नहीं चलाई है जिससे कि आप कंफ्यूज हो, आपको मुश्किल लगे। ये देखिए यहाँ पर जो जो आपको निशान लगता है उसके पास में जो एरिया साफ़ है वहाँ पर इस तरह से लेके जाएं, अल्ट प्रेस करें, क्लिक करें और इस तरह से ला के छोड़ दें। ये देखिए इस तरह से ला के आप कर सकते हैं आराम से। और हो सकता है वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो रही हो, पर सच में ये वीडियो आपके बड़े ही काम आएगी। आप अच्छा जैसे भी गलत हो उसको अंडू करते रहें और बड़े ही हिसाब से आपको देखना है अपनी इमेज को कैसे साफ कर सकते हैं आप। देखिए तो मैं बार बार यहाँ पर आप देख रहे होंगे अंडू भी करता जा रहा हूँ, क्योंकि ये एरिया जो है आपको जितना ज़्यादा बड़ा आप बड़ा करेंगे तो उतना ज़्यादा ये आप जो है सिलेक्ट कर लेगा। तो जो जगह कम है उस पर आप थोड़ा सा अपने ही हिसाब से देख लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको अब बी प्रेस ले लेता हूँ मैं, बी फिर से मैं ब्रश टूल लूँगा, तो बी प्रेस कर दिया मैंने अपने कीबोर्ड से। अब मेरा ब्रश टूल आ गया और मैं यहाँ पर अपना ब्रश टूल का यूज़ करूँगा दोबारा से।
क्योंकि यहाँ पर जो जगह है वो थोड़ी सी जो है डार्कनेस वाली है, यहाँ पर शेडो है, तो मैं यहाँ पर दोबारा से अपना ब्रश टूल यूज़ कर रहा हूँ। इमेज आपके सामने है, देखिए तीन टूल मैंने यहाँ पर यूज़ करें, सिर्फ ओनली तीन टूल। अब इसे थोड़ा सा छोटा करेंगे, कंट्रोल प्लस माइनस प्रेस करेंगे और अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है control plus M, control plus M press करिएगा। अगर आप चाहें तो यहाँ पर इमेज में जाइएगा, मोड में जाइएगा, इमेज में जाके आप मोड में जाएंगे तो देखिए एक मिनट में दिखा देता हूँ। आपको जाना है इमेज में और ये एडजस्टमेंट में जाएंगे और ये रहा कर्व्स, शॉर्टकट मैंने चलाया था कंट्रोल प्लस एम, आप चाहें तो यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। अब आपको यहाँ से थोड़ा सा इसको हल्का सा ऊपर की तरफ कर देना है इस तरह से और इसे कर देना है यहाँ से ओके, ठीक है। उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एल प्रेस कर देना है, कंट्रोल प्लस एल, ये लेवल अभी मैं दिखा देता हूँ, लेवल का भी आपको दिखा देता हूँ। कंट्रोल प्लस एल, ये रहा लेवल, आप यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं। अब आपको यहाँ से हल्का सा इसको कंट्रास्ट देना है, ये देखिए इस तरह से हल्का सा आपको देना है और उसके बाद यहाँ से कर देना है ओके। अब फिर से आप कंट्रोल प्लस एम प्रेस करेंगे और देखिए अपनी इमेज आपकी कहाँ जाएगी। देखिए ये हल्का सा जितना चाहें आप बढ़ा सकते हैं, इसको साफ़ कर सकते हैं और इसके बाद एंटर, और देखिए अभी हमारी इमेज है आपके सामने है। चूँकि इस तरह से आप अपनी इमेज को साफ़ कर सकते हैं, उसे क्लियर कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा तरीका है, कोई भी ज़्यादा किसी भी मेन्यू बार में ज़्यादा कमांड्स के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ओनली हमने तीन टूल यूज़ किए, चौथा टूल यूज़ नहीं किया। तीन टूल्स के अंदर आपकी इमेज आपके सामने, इमेज की कंडीशन कैसे थी आपने देखी हुई थी। मैं कंट्रोल प्लस एम प्रेस करूँगा, हल्का सा मुझे लगता है थोड़ा सा ब्राइटनेस जो ज़्यादा हल्का सा आप नीचे की तरफ कर लेंगे, हल्का सा, ये देखिए अब एंटर कर देता हूँ तो देखिए। अच्छा ये टूल जो टूल बॉक्स जो है मैं इसे टैब प्रेस कर रहा था तो यहाँ से जो है गायब हो रहा था, देखिए अपने आप जो है टूल हाइड हो रहा था, अब ये आ गया, ठीक है। जितनी आप प्रैक्टिस करिएगा उतनी ही आपको चीज़ें समझ में आएंगी। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं उसके ऊपर आपके लिए फिर से वीडियो बनाऊंगा। उम्मीद करता हूँ आज के वीडियो बेहद पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। आपके सामने बड़ी ही मेहनत करी है आपके लिए, तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एक, और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगा आपके लिए कुछ अच्छा ही लेकर आऊँ जो आपके फ्यूचर में आपके काम आए, और प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। देखिए पूरे मेहनत कीजिएगा चीज़ों को सीखने के लिए, सेम ही जो चीज़ें मैंने चलाई हैं उनको चलाइएगा और बार बार प्रैक्टिस कीजिएगा, एक बार, दो बार, तीन बार, और यकीनन कहता हूँ कि चौथी बार जब आप करने बैठेंगे तो आप भी इसी तरह से अपनी इमेज को साफ़ कर पाएंगे, ठीक है। तो प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा, खाली वीडियो देखने से काम चलने वाला नहीं है। अगर आप सीखना चाहते हैं तो ही इस वीडियो को देखिएगा, अगर आप खाली टाइम पास कर रहे हैं तो वीडियो ना देखिएगा। मैं खुद कहता हूँ वीडियो ना देखिएगा, सीखने आए हैं तो वीडियो को देखिएगा और सीखिए, ज़्यादा से ज़्यादा सीखिए, इतना सीखिए कि लोग आपको दबा ना सकें।
ठीक है। आप किसी को दबाने के लिए नहीं, ताकि लोग आपसे ये ना कह सकें कि आपको वो नहीं आता। तो जितना हो सके सीखिए। मैं भी सीखता हूँ। जितने भी अभी भी जो ग्राफिक डिज़ाइनर है, जो Photoshop चलाना चाहते हैं, वो रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते हैं और कोशिश करते हैं कि मुझे कुछ ना कुछ सीखने को मिले। तो मैं आपसे यही जो है रिक्वेस्ट करूँगा, तो जितना हो सके सीखिए, सीखने जितना सीखेंगे उतना आप आगे जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।